Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी नवरात्रि स्पेशल व्रत वाली थाली, जो कि बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही आसान प्रोसेस से बनके तैयार हो जाती है। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम एक बाउल में दही लेंगे। तो यहाँ लगभग एक कटोरी हम दही लेंगे और दही ज़्यादा खट्टा मत लीजिएगा। दही को हम दो तीन मिनट तक फेंट लेंगे ताकि थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर हो जाए इसका। तो देखिए इस तरह से हैंड मिक्सर से दो तीन मिनट तक इसको फेंट लेना आपको खूब अच्छे से। तो देखिए दही को मैंने खूब अच्छे से फेंट लिया है, दही का टेक्सचर काफ़ी अच्छा हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर या फिर एक चुटकी। और इसके बाद मैंने यहाँ पर एक खीरा को यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है बारीक वाले साइड से। तो बारीक ही इसको ग्रेट कर लीजिएगा खीरा को और इसको मिक्स कर देंगे। सारी चीज़ों को इसमें डाल करके अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पर दही वाली रायता तैयार है। तो चलिए इसको रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर मैंने आधा कप साबूदाना लिया है, इसको मैंने एक घंटे के लिए भिगो करके रख दिया था पहले से, इसका पानी निकाल देंगे। तो यहाँ मैंने इसको छान लिया है। और यहाँ पर मैंने आधा लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। तो अब हम बनाएंगे साबूदाना की खीर। दूध में उबाल आने देते हैं मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पर दूध में उबाल आ चुका है, दूध उबल गया है। अब हम इसमें डाल देंगे भिगोया हुआ साबूदाना। देखिए दूध गर्म हो चुका है और इसमें हम डाल देते हैं यहाँ पर साबूदाना। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतना ले सकते हैं। तो यहाँ हमने डाल दिया है सारा साबूदाना और इसको मिक्स कर देंगे एक बार अच्छे से। और गैस के फ्लेम को अब हम लो कर देंगे, तो क्योंकि साबूदाना खीर जो है लो फ्लेम पे ही बनाना है, क्योंकि तले से बहुत ज़्यादा लगता है। और अभी हम डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ पिस्ता। तो यहाँ मैंने आठ से दस पिस्ता को बारीक काट लिया है। आप चाहे तो इसमें कोई और ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर एक चुटकी इलायची पाउडर, इसको भी मिला देंगे। और अब हम इसको पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे लो फ्लेम पे, ताकि ये अच्छा गाढ़ा हो जाए।
और यहाँ पर हो चुका है पाँच से सात मिनट इसको पकाते हुए, इसका टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच चीनी। चीनी आपको लास्ट में डालना है जब ये बन के तैयार हो जाए। और चीनी डालने के बाद इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए और पका लेंगे या फिर चीनी घुलने तक थोड़ा सा बस। तो यहाँ पर ये बन के तैयार है। गैस को ऑफ़ करते हैं और इसको करते हैं हम साइड में। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ हम सब्ज़ी बनाएंगे। तो यहाँ हम सबसे पहले लेंगे मिक्सर जार एक। यहाँ पर आधा इंच इसमें अदरक डालेंगे और ये है तीन बड़े साइज़ का टमाटर। अदरक और टमाटर का हम पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर काफ़ी अच्छे से बढ़िया से पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए अदरक और टमाटर का पेस्ट तैयार है। और अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई को गर्म होने देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। एक बड़ा चम्मच डालेंगे इसमें देसी घी। घी को मेल्ट होने देंगे या फिर मतलब गर्म होने देंगे। इसके बाद यहाँ पर डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच जीरा और जीरा को चटकने देंगे। तो यहाँ पर जीरा पक चुका है, हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर और अदरक का पेस्ट और कंटिन्यू चलाते इसको दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। ये थाली बनाने में मैक्सिमम आपको 20 मिनट लगेंगे, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। बहुत ही फटाफट बन जाता है। जब तक इधर टमाटर पक रहा है तब तक इधर हम पनीर कट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है और इसको आप मनपसंद साइज में कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको स्क्वायर शेप में कट कर लेती हूँ, थोड़ा सा बड़ा ही रखेंगे इसका टुकड़ा हम। तो यहाँ मैंने पनीर कट कर लिया है और इधर टमाटर भी पक गया है। देखिए दो तीन मिनट हो चुका है, इसका टेक्सचर चेंज हो चुका है। टमाटर काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार सेंधा नमक और इसके बाद एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, जितना आप तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से डालिएगा। और मिला देंगे यहाँ पर दोनों मसालों को। ये हम व्रत के लिए बना रहे थे इसलिए हम ज़्यादा मसाला ऐड नहीं करेंगे इसमें। और मसाले को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ देखिए तेल छोड़ने लगा है, ये मसाला भून चुका है। अब हम डालेंगे इसमें एक कप दूध। दूध इसके टेस्ट को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है, तो ये आप ज़रूर डालना इसमें। और साथ में यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। जो मिक्सर जार में हमने टमाटर पीसा था ना, उसी को धो करके मैंने बस आधा कप पानी डाला है। और यहाँ पर हम ग्रेवी में उबाल आने देंगे। मैंने यहाँ पर बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं डाली है, मतलब ज़्यादा पानी नहीं डाला ग्रेवी के लिए, थोड़ा सा ही डाला है। यहाँ देखिए ग्रेवी में उबाल आ चुका है। अब हम इसमें पनीर डाल देंगे।
और मिला देंगे इसको और गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। इसको अच्छे से मिला देते हैं और लो फ्लेम पे इसको ढक करके पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे। तो हम इसको ढक देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ़। जब तक ये पक रहा तब तक इधर हम पूरी की तैयारी कर लेते हैं पूरी बनाने के लिए। यहाँ मैंने दो उबला हुआ आलू लिया है। इसको हम यहाँ पर बारीक वाले कद्दूकस पे यहाँ पर ग्रेट कर लेंगे। जो अदरक घिसने वाला होता है वो आप इसको मैश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि इसमें गुठलियाँ ना रहें। यहाँ मैंने दोनों आलू को ग्रेट कर लिया है। आधी छोटी चम्मच इसमें डालेंगे सेंधा नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा पाउडर और इसके बाद यहाँ पर हम लेंगे सिंघाड़े का आटा। ईजिली आपको किसी भी किराने स्टोर में मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पर आज बना रही हूँ सिंघाड़े के आटे से पूरी। आप यहाँ पर राजगिरे का आटा ले सकते हैं या फिर कुट्टू का आटा ले सकते हैं। वर्द वाला जो भी आटा आता है ना, कोई भी आप ले सकते हैं। यहाँ पर इसमें इतना आटा डालना है जितना आलू में मॉइस्चर है ना, अलग से पानी नहीं डालना है इसमें आपको। तो आलू के मॉइस्चर के हिसाब से ही इसमें आटा डालना है, जितना में ये अच्छे से सॉफ्ट आटा लग जाए। मैंने यहाँ पर टोटल एक कप आटा लिया है लगभग वज़न में 300 ग्राम। तो यहाँ पर देखिए आटा एकदम सॉफ्ट मैंने लगा लिया है। हाथों को क्लीन कर लेंगे और इसको रखते हैं साइड में। आटा लग के तैयार है। इधर हम पनीर का हाल देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए पाँच सात मिनट इसको भी पकाते हुए हो गया है। एक बार हम इसको चला देते हैं। अभी ये थोड़ा सा इसका ग्रेवी पतला लग रहा है और जैसे ये ठंडा होगा ना तो ये गाढ़ा हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा। तो ये तैयार है, गैस ऑफ़ कर देंगे और ऊपर से हम थोड़ा सा यहाँ पर हरा धनिया डाल देंगे और बस हम गैस को ऑफ़ कर देते हैं। इसको भी मिला देते हैं एक बार और बस गैस ऑफ़ कर देना है और इसको रख देते हैं हम साइड में। और अब हम पूड़ियाँ बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम हाथों को क्लीन करके हाथों में थोड़ा सा घी लगाएँगे ताकि ये चिपके ना, क्योंकि ये चिपकता बहुत ज़्यादा है। तो हाथों में घी लगा लीजिएगा। और पूड़ी के बराबर यहाँ पर हम लोई लेंगे, जितना बड़ा हम पूड़ी बनाते हैं उतना ही। तो यहाँ पर देखिए एक लोई तैयार है, चलते हैं हम इसको बेल लेते हैं। चकले में और बेलन में यहाँ पर हम घी लगा लेंगे ताकि ये चिपके ना। और इसको बहुत ही हल्के हाथों से बेलना है, बहुत ही मतलब प्रेशर नहीं देना है, क्योंकि ये टूट भी सकता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है आटा। तो बहुत ही हल्के हाथों से और थोड़ा सा इसको मोटा बेलेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसको मोटा ही बेला है और दूसरा भी बेल करके दिखाते हैं हम आपको। तो इसी तरह से सारी पूड़ियाँ हम बेल लेंगे। यहाँ देखिए दूसरा भी तैयार है।
यहाँ देखिए मैंने काफ़ी सारी पूड़ियाँ बेल ली हैं, चलते हैं इसको तलने के लिए। तो यहाँ हमने घी रख दिया पहले से गर्म होने के लिए तो घी अच्छा गर्म चाहिए इसके लिए हमें, और गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे। थोड़ा सा आटा डाल के चेक कर लेंगे। तेल काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है, इसको निकाल देते हैं और इसके बाद हम इसमें पूड़ियाँ डाल देंगे। तो एक एक करके ही हम डालेंगे, एक बार में ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होता है ना तो टूटने का डर रहता है और जब तक ये तेल के ऊपर ना आ जाए तब तक इसको टच नहीं करना है आपको। तो देखिए अपने आप ही जब ऊपर आ जाए ना, उसके बाद इस तरह से हम इसको फुलाएँगे। तो इस तरह से तेल इसके ऊपर डालते हुए हल्का सा प्रेस करके, जैसे हम नॉर्मल पूड़ी तलते हैं वैसे ही, और फिर पलट देंगे। जैसे एक साइड से इसमें इसमें कलर अच्छा आ जाए गोल्डन सा, तो पलट देना है। दोनों साइड से अच्छा गोल्डन होने तक तल लेना है। तो यहाँ पर देखिए एक पूड़ी तैयार है, इसको निकाल लेते हैं। और सेम प्रोसेस से सारी पूड़ियाँ यहाँ पर तल लेंगे हम। काफ़ी बढ़िया फूली है देखिए, और सारी पूड़ियाँ काफ़ी अच्छे से फूली है। अभी हम आपको दिखाएंगे एक एक पूड़ियाँ काफ़ी अच्छे तरीके से फूली है। तो यही होता है जब हम एक एक करके इसको तलेंगे ना तो काफ़ी अच्छे से फूलेगी। देखिए यहाँ पर दूसरा भी तैयार है। तो सेम प्रोसेस से सारी पूड़ियाँ तल लेते हैं। देखिए सारी पूड़ियाँ काफ़ी अच्छे से फूली है और जो इसमें आलू की जो बाइंडिंग आती है ना, उससे ये काफ़ी अच्छा सॉफ्ट भी होता है अंदर से। तो यहाँ पर देखिए सारी पूड़ियाँ मैंने तल लिया है। देखिए यहाँ पर तैयार है सारी पूड़ी तल के। तो लीजिए यहाँ पर सारा खाना तैयार हो चुका है, पूड़ी तैयार है यहाँ पर। और यहाँ पर हम सर्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले रायता, ऊपर से हम थोड़ा सा यहाँ पर डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर ताकि देखने में अच्छा लगे। इसके बाद यहाँ पर पनीर, और ये देखिए पनीर का टेक्सचर देखिए कैसा हो गया ठंडा होने के बाद। ये पूरा इसका ग्रेवी जो था ना सूख चुका है, कितना गाढ़ा हो गया है। और इसके बाद यहाँ पर साबूदाने की खीर, और चलते हम यहाँ पर थाली लगा लेते हैं। तो लीजिए यहाँ पर तैयार है झटपट बनने वाली पनीर की सब्ज़ी, साबूदाना की खीर और झटपट बनने वाला रायता। कितना कम टाइम में मैंने इसको बनाया आपने देखा ही। और ये रही पूड़ियाँ।
और इस पूड़ी की खास बात बताऊँ मैं आपको, ये ठंडा होने के बाद भी क्रिस्पी रहता है, सॉफ्ट नहीं होता है, तो ये भी अच्छी बात है। और साथ में यहाँ पर हम रख देंगे थोड़ा सा फ्रूट्स। तो लीजिए यहाँ पर नवरात्रि स्पेशल व्रत वाली थाली तैयार है। और देखा आपने कितना कम टाइम में हमने इसको बनाया है और कितना आसान तरीके से। तो जब भी कभी आपको किसी भी व्रत में या त्यौहार में आपको बनाना हो सात्विक भोजन, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस थाली की रेसिपी को आप बहुत ही कम टाइम में बना पाएंगे, इसको मैक्सिमम 20 मिनट ही लगेंगे बनाने में। और देखा आपने इसको मैंने कितना आसान तरीके से बनाया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।